निमस्कार स्वागे थे आप सबका दिन भर की तमाम बड़ी खबरों के साथ मैं हूँ कभी इंद्र शुरुवात हैरलाइंस महाराष्ट में मंति मंदल का पहला विस्तार बीजेपी के छे और शिवसीना के दो मंतियों समेट दस नहे चेहे शपत समहरों में नहीं पहुंचे ओधठाक ने राजसभा के चार नए सदसुनिली शपत जैराम रमेश आसकप फनान्दीज, जैकपर और सतीच चंद मिश्राशा में कहा बिनावरोद करेंगे सदन में काम मनिपुर में देड़ हजार से जादा मुद्भेडों पर सुप्रीम कोर्ट सक्त, केंद, राजसरकार और एनचार सी से मंगी रेपोर्ट कहा सेना और अर्दसानिक बल नहीं कर सकते बदले की कारवाई और बगदाद में शियाब मस्जित के पास बड़ा धमा का 35 लोगों की मौत, 60 से ज़्यादा घायल आई इसने लीजिमेद आई और आई देखते हैं पहली ख़बर एकनात खड़से के महराष्ट मंत्री मंडल से बाहर होने के बाद मुख मंत्री देविंद फरनवीस ने आज कैबिन्ट का विस्तार किया मंत्री मंडल में दस नए चेहरों को शामिल किया गया है इनमें आठ भीजेपी से और दो सहियोगी शिफसेना से हैं बीजेपी के एक राजमंत्री को कैबिनेट मंत्री बनाया गया है हलाकि शिफसे नाप्रमक उद्धर ठाकरे शपत गहर समाहरों में नहीं पहुँचे राजभवन में राजपाल सी विद्या सागर राव ने नए मंत्रियों को पद और गोपनियता की शपत दिलाई छे विधायकों ने कैबिनेट मंत्री के तौर फर शपत ली है इनमें राजमंत्री रहे बीजेपी के राम शंकरशिंदे के अलावा पांडूरंग भुंडकर, जैकुमार रावल, संभाजी पाटिल निलंगेकर और सुभाश देशमुक शामिल हैं वहीं सहियोगी राश्रिय समाज पार्टी के महादेव जानकर को भी कैबिनेट मंत्री बनाया गया है वहीं बीजेपी के रविंदर चहुआन, मदन येरावर, शिव सेना के अरजुन खोटकर, गुलाब राव पाठिल और स्वाभिमानी पार्टी के सधाभाव खोट ने राजमंत्री के तौरवर शफतली शिव सेना ने एक कैबिनेट मंत्री बनाने की मांग की थी, इसे लेकर पार्टी नेताओं ने मुख्य मंत्री देवेंदर फर्णवीस से मुलाकात भी की थी लेकिन बीजेपी ने इसे नहीं माना पिछले दिनों केंद्रिया कैबिनेट के विस्तार पर शिवसेना ने इसे एंडिये की जगह बीजेपी का विस्तार बताया था हाला कि उद्धव ठाकरे ने मदवेदों की खबरों से इंकार किया है कॉंग्रेस ने भी शफद ग्रहन समहारों का भहिशकार किया राज्य एकाई के अध्यक्ष अशोक चववार ने कहा कि इसे महराष्ट का कोई फाइदा नहीं होगा वहीं एंसीपी ने भ्रष्ट मंत्रियों को मंत्री मंडल में लेने का आरोप लगाया है पछले महीने जमीन घोटाले के आरोप में एकनाथ खढसे को मंत्री मंडल से हटाया गया था खढसे के पास कई एहम विभाग थे इसके बाद मंत्री मंडल का विस्तार जरूरी हो गया था ब्यूर रिपोर्ट राज्य सभा टीवी अनंद आपकी नजर में ये विस्तार किस तरीके का देख रहा है क्योंकि जिस तरीकी की जरूरत थी और जो आरोप लग रहे थे खड़से के बाद कहा जारता क्लीन निमेज हो सकती है क्योंकि कुछ इस तरह से पार्टी की निर्देश है लेकिन विपक्षारोप लगारा की चार मंत्री ऐसे हैं जो टिंटेड है एक जो फुंड कर जो पांडुरंग फुंड कर जो मंत्री है उनको राज्य सरकरी बैंग जो है उसमें एक जो घुटाला है उसमें उनका काफी राम है और भी दो-tीन है तो ऐसा है कि कही न कहीं किसी क कुछ न कुछ तो होता ही रहता है लेकिन यह जो गड़बंदन है या जिस तरह से आज जो विस्तार हुआ है तो जैसे कि हमने यहां केंदर में देखा कि अलाइज को साथ में लेके चलने के लिए और आगे चलके कुछ गड़बंदन हो इसलिए क्योंकि इसमें जो अलाइज जो है मिस्टर विनायक मेटे जो शिव संगराम पार्टी से एक छोटी सी दे आरेक्ट वो एक्चुली माराथा अरक्षन के लिए बहुत बड़ा अंदोलन उन्होंने खड़ा किया था लेकिन आब वो बीजेपी ने वैसे उनको आश्वासंदिया था और अपने साथ लिया और जो साथी उनके एक हैं उनको भी इस्तिफा देने के लिए कहूंगा वगरे वगरे तो इस तरह से इनों ने जो अलाइज हैं जो जानकर करके हैं और ये जो सदुभावू खोत हैं उनको साथ में लिया है जैसे केंद्र में रामदा साठोले को बीजेपी ने लिया है तो इस तरह से अलाइज को थोड़ा सा गोड़ी उमर में रखना एक तरह से शिवसिना जिस तरह से बीजेपी के साथ उनका जिस तरह से रवईया है तो उसको भी कहीं ना कहीं बैलन्स या नियोट्रलाइज करने की कोशिश इसमें यही माना जाए कि शिवसिना को वहां पर नि कि छोते सहीओ की ज़रूर है इनको अपनी तरफ मिलाने की कोड़िंस है और ऐसे संक्येत देने की कोड़िंस एक शुष सेना वसतरह से बारगेन नहीं कर सकती कि पहले करती थी देखिए शुष सेना बारगेन नहीं कर यह फिर एक फलाने फलाने कुछ मंत्राले की मांग की थी लेकिन वो कुछ हुआ नहीं उनको दो राज्यमंत्रियों के उपर ही संतुष्ट होना पड़ा है और फिर अब आके उन्होंने एक अपना निवेधन भी दिया है कि हम सरकार चलाना चाहते हैं मुझे लगता है कि तरह से भाजप और शिवसेना जो है जो आने वाले जो लोकल बाडिस के इलेक्शन अब नवंबर दिसंबर से शुरू होने वाले हैं और मार्च में मुंबई जो सबसे बड़ा एक माना जाता है जहां बीजेपी शिवसेना साथ में है लेकिन जैसे कल्लान डूम्बी उली म महानगरपालिका में पहले हुआ था कि दोनों अलग लड़े और फिर बाध में साथ में आये तो मुझे लगता है कि दोनों अपने अपनी ताकत आजमाएंगे मुंबई महानगरपालिका में भी शायद ऐसी होगा लें फिर वो एक हो जाएंगे अगर इस मैं कहुं मंकमंड में जो तूशल इंजिनिंग की फामूला सेंटर में देखा हमने, क्या कुछ उसी तरह का फामूला वहां पर भी नजर आता है, आपको शेक्र और जा। उनको साथ लेने की कोशिश की है, क्योंकि अभी तक ये था कि जब गोपिनात मुंडे थे, तो OBC का बहुत बड़ा तपका एक BJP के साथ रहा है, इसलिए शायद आपने आज ख़बर पड़ी भी होगी कि एक मंत्रिन तो गोपिनात मुंडे का नाम लेके शपत लिए है, तो उनको मानने वाला जो एक बहुत बड़ा सेक्शन था, तो उसको साथ में लेने की एक कोशिश है, कि वो हमसे बिछड न जाए, क्योंकि शिवसेना का जो वोट बैंक है, वो मोटे तोर पे OBC रहा है, तो इसलिए कि वो वर्ग आगे चलके, क्योंकि शिवसेना जिस तरह से अकरामक मुद्रा में है, और बीजेपी के साथ एक काफी संघर्ष वो सत्ता में रहते हुए भी ले रहे हैं, तो शायद अब बीजेपी में कोई हमारा है नहीं, तारणहार, तो फिर अगर ये जो सेक्शन से, वो अगर शिवसेना की तरफ जाएंगे, तो बीजेपी के लि लिए एक रिप्रेजेंटिटिव एक जैसे कारेक्टर हम कहते हैं, उस तरह से ये जो चोटी-चोटी ग्रूप से, और ये उनका जो है, ये महादेव जानकर है, ये काफी अपने कम्मिनिटी के जमीन के नेता है, तो उनको साथ में लेके उन्होंने एक मेसेज दिया है, और होने के दन्यवाद, और ये थी हमारी पहली के पर चोटा सा ब्रेक, ब्रेक के उस पार दिन भर के दूसरी बड़ी का, अज हमारे खास मिर्मान है, नीती आयूग के वैस शेर बेन अधिन तुन गड़िया साथ, योजन आयूग से नीती आयूग का अब तक का सफर, जो बद कर लाओ है किस तरीके कर रहा है हैंतक? देखिये तरकश शनिवार रात साध्यार्ट जी भारत और दर्शनाफ्रीका पारंपरिक संबंधों को नई उचाईयों पर ले जाने के लिए साथी साथ रक्षा उत्पादन विद्रमाण और खरंड जैसे शेत्रों में अपनी साज़धारी को बढ़ाएंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी की आज राश्पती जैकब जुमा से मुलाकात में उस पर सहमती बनी और इस मौके पर दोनों देशों के बीच चार समझोतों पर दसकत किये गए दोनों देश आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई और अंतराश्टिय मुद्दों पर मिलकर काम क करने के लिए भी तैयार हैं रक्षा उपकरणों के निर्मान में दक्षण अफरीका को काफी महारत हासिल है राश्ट्रपती जैकब जुमा ने कहा कि वो भारत के साथ कई दूसरे क्षेत्रों में व्यापार के एक चुक हैं और उनका देश संयुक्त राश्ट्र सुरक्षा परिशत विस्तार समेत अंतराश्टिय मंचों पर भारत के साथ मिलकर काम करने के लिए तैयार है आने वाले दिनों में दोनों देश संयुक्त उपकरम बना कर और खास तोर पर समुद्रे इलाकों में दोनों देश संयुक्त रणनीती बना कर काम करेंगे साथ ही आतंगवाद के खिलाफ लड़ाई आपसी सहियोग को बढ़ाने पर भी सहमती बने दोनों नेताओं ने भारत और दक्षिन अफरीका के कारोबारियों के सम्मेलन में भी शरकत की इससे पहले शुक्रवार को प्रधानमंत्री नरेंदर मोधी का प्रिटोरिया पहुशने पर गर्म जोशी से स्वागत हुआ उन्हें गार्ड ओफ ओनर दिया गया भारत और दक्षिन अफरीका भावनात्मक और राजनितिक रूप से काफी करीब हैं वे ब्रिक्स, इपसा और जी फोर के लावा संयुक्त राष्ट के सभी मंचों पर साथ काम कर रहे हैं इसके लावा दस सालों में आपसी व्यापार में 300 फीजदी की बढ़ोत्री हुई है भारत की 100 कंपनियां दक्षिन अफरीका में व्यापार कर रही हैं अखिलेश सुमन, राज्य सभा टीबी राज्य सभा के लिए चुने गए चार सांसदों ने आज सभापती मुहमद हामेद अनसारी की मौजूदगी में शपत लिए शपत लेने वालों में कॉंग्रिस के नेता जहराम रमेश और आसकर फरनानीस के साथ बीजेपी के मजे अकबर और बीएस पी के सतीश चंद मिश्रा शामिल रहे सांसदों का सबसे जादा जूर चर्चा के जरिये जर्टा से जुड़े मुद्धे उठाने पर रहा राज्य सभा के सभापती के चेंबर में शुकरुआर को चार सांसदों ने शपत ली सांसदों ने कहा कि संसद में अवरोत के बिना जन सरोकारों के मुद्धे को उठाकर सरकार को ज्यादा जवाबते हैं बनाये जा सकता है तो चाहती है कि चर्चा ना हो जो अदर और सांसद है या अपोजिशन है उनकी जिम्मेदारी बनती है कि वो सांसद को हर तरीके से कोशिश करें कि चले बात रखें अपने चेतर की बात रखें, देश की बात रखें और जिसलिए यहां पर हमको भेजा गया है उसको पूरा करने के काम। चेतर की बात रखें और जिसलिए यहां पर हमको भेजा गया है उसको पूरा करने काम। चेतर कर देना चाहिए कि यह मामला उसके अधिकार शित्म है यह नहीं। जस्तिस दीपक मिश्रा और यूई लड़ित की खनपीट ने कहा है कि हाई कोट ने सुनवाई पूरी कर पैसला स्ट्रक्शित रख लिया है। पैसला आने के बाद दिल्ली सरकार चीज अधालत आ सकती है। जब खुद आम आदमी पार्टी हाई कॉर्ट गई तो सुप्रीम कॉर्ट क्या उनको हाई कोट पर विश्वास नहीं है। हाई कॉर्ट में जाने के बाद, वहां जब माइटर सुना जा रहा है, तो आप जबरदस्ति ही सुप्रीम कोट में एक किसम से एक नए प्रेटेशन को डालने के प्रयास कर रहे हैं और जो सुप्रीम कोट ने का तो उनको रिलीफ कहा मिला उनका डिस्पोज ओफ हो गया है। आज इसका एलान किया, उन्हें बताया कि आतंकवात से किसी भी तरह का सम्दोता नहीं किया जाएगा। मीडिया में खबरे आई हैं कि धाका काफे का एक हम्रावर जाकिर के भाशनों से प्रोहावी था। महराज सरकार ने भी कल नाइक के भाशनों की जांस के आदेश दिये थे। बीजेपी और कॉंगरस ने नाइक के खिलाफ कारवाई की मांग किये। जाकिर नाइज की स्पेशेस का हम लोगों ने कागरिजन्स लिया है और इस संबन्थ में आवस्चक नरदेश जारी किये गए हैं उनकी स्पीशेज और उनकी स्पीशेज को प्रापर्ली एक्जामिन किया जा रहा है जो जस्टिफाइड होगा वो किया जाएगा और इतना म बलका इस्तमान नहीं कर सकते हैं कोट ने मनिपूर में कथित तोर पर हुई 1528 फर्जी मुटभेड़ों पर सुनवाई के दौरान ये बात कही है अदालत ने इन मुटभेड़ों पर जानकारी भी महंगी है ताकि आगे की कारवाई का खाका तैयार किया जा सके कोट ने कहा क कि इन आरोपों की जाच सेना खुद भी कर सकती है शीर्स अदालत राष्टी मनौ अधिकार आयो के सिदावे की जाच भी करेगा कि वो काज़ी शेर है और उसे और अधिकारों की जरूरत है याज का करता सुरेश तिंग ने जश्यस्त्रबल विश्यस अधिकार कानून यान सेने पटने के लिए सीना की मदद दी जा रही है सीना के जवान हेलिकॉप्टर और नाओं के जरिये लोगों को बचाने में लगे हैं लेकिन गाओं को अभी भी मदद की धरकार है बाड की चलते कई जिलों में स्कूलों को दो दिनों के बंद कर दिया गया है उधर असम में हालात और विगड़ गए हैं जो राहत जिले के दस और गाउं बाढ की चपेट में आ गए हैं इलाकों में खाने पीने की चीजों दवाईयों समेश जरूरी सामान पहुंचाने में जुटा है सतना समेश राज्य के जादतर इलाकों में पिछले 24 घंटे में भारी बारिश हुई है इसे नर्मदा, पार्वती, चंबल, केन, तवा और तमस समेट कई नदियां उफान पर हैं बाढ के चलते कई रास्ते बंद हो गए हैं हालात को देखते वे रीवा, सतना, जबलपुर और होशंगाबात समेट कई जिलों में अकले दो दिनों के लिए स्कूल बंद कर दिये गए हैं रीवा जिले के जादतर हिस्से भी बाढ पीडित हैं बचावकर्मी नाव और हेलिकॉप्टर के जरिये फसे हुए लोगों को निकाल रहे हैं दो दिन पहले पुर्वा जल प्रपात में बह गए पांच लोग अभी भी लापता हैं मौसमे भागने अगले 24 घंटे में सतना, हुशंकाबाद, जबलपुर, राजसेन, विदिशा, सागर, दमू, नरसिंगपुर, भोपाल, बैतूल समेत कई जिलों में भारी पारिश्य आशंक का जताई है उधर असम में बाढ से हालात और बिगड़ गए हैं शुकरवार को जोरहाट जिले के 10 काउं बाढ की चपेट में आ गए राजे में ब्रह्मपुत्र नदी कई जगों पर खत्रे के निशान से उपर बह रही है और स्टे आरफ रहात और बचाओ में लगा है असम के आठ जिलों के डेल लाग से ज़ादा लोग बाढ से पीड़ी थें अमेरिका में हमलावरों ने पाँच पुलिस करवियों की गोली मार कर हत्या करती है यह घतना जलास में हुई यह जाएक आश्वेट की हत्या के खिलाफ प्रदशन चल रहा था अमेरिका के डेलस में इस बार गोली बारी का निशाना पुलिस बनी एक हमलावर ने घात लगा कर फाइरिंग की जिसमें पाँच पुलिस वालों की मौत होगी हमला उस वक्त हुआ जब प्रदशन कारी दो अश्वेट नागरिकों की हत्या का विरोध कर रहे थे पुलिस पर गोलियां चलाने वाले एक संदिक्द ने खुद अपनी जान ले ली जबकि एक महिला समेट तीन आरोपियों को गिरिफतार किया गया है डेलस पुलिस के मताबिक हमलावरों ने शहर में बम रखने की चितावनी भी दी इसकी सूचना संगिय जाच एजिंसी को दे दी गई है राष्टपती बराक उमामा ने मिर्तक पुलिस अधिकारियों को शुरधांजली देते हुए कहा कि ऐसे हमलों को किसी भी तरह से सही नहीं ठहराया जा सकता हमले के बाद पुलिस ने सुरक्षा बढ़ा दी है और तलाशी अभियान चलाया जा रहा है इस हमले को अमेरिकी पुलिस पर हुए बड़े हमलों में से एक माना जा रहा है इस से पहले 2001 में वर्ल्ल ट्रेड सेंटर पर हुए हमले में 72 पुलिस वालों की जान गई थी बियोरो रिपोर्ट राज्यसबा टीवी इराक के वलाद शेहर में एक शिया पवित्रस्तल में हुए आत्मगाती हमले और गुलिवारी में 35 लोगों की मौत हो गई साथ लोग हाल हुए है एराकी सुरक्षा कर्वियों के मताबिक राजधानी बगदाद से करीब 90 किलोमीटर दूर वलाद शेहर में गुरुवार दिराद बंधमाका हुआ पर इसके बाद बंदुगधारियों ने एद का तेवार मना रहे लोगों पर गोलिया चलानी शिरू कर दी एक हमलावर ने परवित रस्तल के बाहरी गेट के समीब खुद को अड़ा लिया वहीं दूसरे आत्मगाती हमलावर ने पुरक्षा कर्वियों उसे गोली मार दिया हमले के समयदारी आत्मपारी संगठन इस्लामिक स्टेट ने लिए तो ख़बनों के आखे ने कुछ और अहम खबरे संग्षेप में पाटिदार नेता हारदिक पटेल को राज़ द्रो के दो मामलों में गुच्रात हाई कोट से समानत मिल गई है कोट ने हारदिक को छे महीने के लिए राज़ से बाहर रहने के आदेश दी है हारदिक पर अन मामले भी चल रहे हैं जिसके चलते उसे जेल से रिहा नहीं किया गया है मुक्मंत्री अरविंद केजरिवाल को मानहानी के मामले में दस हजार रुपए के निजी मुशलके पर जिमानत मिल गई है मानहानी का ये मामला भीजे पिसांसाद रमेश बिधूरी ने दार किया है इस मामले में अगली सुनवाई 6 अगस्त को भी दिल्ली में आमादनी पार्टी के एक और विधायक पर महिला ने बतलूकी का आरोप लगाया है दिल्ली से विधायक पकाश जारवाल पर यारूप लगे हैं वहीं विधायक के खिलाब भारा 34, 556, 559 और 34 के तहत मामला दर्च लगे है ग्रीमंत्री राजनासी ने गुरवार को मादक पदार्टों के खिलाफ लेक्सिलेशों के कार्टन का उपड़न किया ग्रीमंत्री ने सभी देशों से नशेक के खिलाफ मिलकर लणने की प्पी करनाड़क सरकार ने जेप्टियसपी आत्महत्या मामले की सी आई टी जांच के आदेश दिये हैं से पहले बीजेपी ने इस मामले को लेकर प्रदेशन किया जेप्टियसपी गनपति ने अपरण के आरूप के बाद आत्महत्या कर दिये सुरक्षावलों ने 36 गड़के सुक्मा से 8 नकसलियों को गिरफतार किया है सीर पिएफ ने नकसलियों के पास से नगड़ी और गोलावारू बरावार किया है भारत के तीन साइकल रेसर दुनिया की सबसे पुरानी और प्रसिद साइकल रेस में हिस्सा लेंगे माउंटिन बाइकिंग के नाम से मशूर दबाइक प्रांस एल्प में करिब 46 देशों के साइकलिस्ट हिस्सा लेंगे ये प्रत्युक्तिया औस्टिया में 17 जुलाई से चुरू हो रहा है केरल सरकार ने राज में 14.5 की दर से 5 टेक्स लागू कर दिया ही टेक्स विज्जा बर्गर जैसे जंक पूर उत्पादों पर लगएगा इसके लावा सरकार ने 10 साल से जादा पुराने वाहनों पर ग्रीन टेक्स भी लगाया है साओधी अरप में मदीना मस्जिद में हुए धमाकों की जाच कर रही पुलिस ने 19 लोगों को हिरास्त में लिया है इन में से 12 लोग पाकिस्तान के हैं इन बम धमाकों में चार पुलिस करनी मारी गया थी टीम में बारिश और भूसकलन से मनेवालों का अंकड़ा बढ़ रहा है उतरी प्रांत में भूसकलन से 35 लोग की मौत हो गई और इसके बाद रहत और बचाओ का काम पर प्रभावित हो रहा है वे इस पुलिटर ने फिला लेतना ही असकार